वेल्कम टू डॉक्टर रागमाज चनल यह एक साइन्टिफिक चनल है जिसमें कि हम लोग साइन्टिफिकली डिसकस करें डियाबिटीज के बारे में अभी हम लोग यह थर्ड सीरीज है पहला और दूसरा सीरीज में हम लोग डिसकस कर चुके हैं कि एलोपेथिक के हिसाब से aujourd चुके डियाबिटीज का डियाबिटीज का किसे करें उसमें क्या क्या जांस है उसका वजह किया आद हम डिसकस करेंगे डियाबिटीज के हिटेटमेंट क्या है bạn को सबसे पहला आलोपेथ है रिज्द physical treatment में सबसे पहला चीज़ आता है वह है अग्याट जिए स ट यह हो आ पंच या छे मील का बात किया है, सबसे पाला ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट में उसको खाना है दो पराथा मेथी का या गेहूं का तीन रोटी, उसके साथ चटनी, सबजी, और 200 ml दूध, बिना मतलब किरीम हटाया हुआ, बिना क्रीम का 200 ml दूध, ये ब्रेकफास्ट हुआ मालजे ब्रेकफास्ट नो पजे किया, तो दो घंटा बाद उसको मील लेना है, उसमें फूट लेना एक खो, कोई भी फूट, कम मिठा फल है, कोई एक फल लेना है, दो घंटा बाद, इसके बाद फिर लंच है, लंच में इसमें लिखा हुआ है, लंच में एक कप राइस, माफवार दो पराथा इसका चिकें खासकता है रोटी के साथ चिकें यह चाह साथ चिकन खासकता है और कुछ सब्जी यह खा सकता है जो vegetarian है वो मैं खासकता है कि इबिन इबिनिंग में चार बज arguments मिकधी बूह भार्व कंदोनों हो 17 पफिशग बूहा या भिस्कित खाएगा रात में या तो रोटी ले तीन या के दोसा सब्जी में भील इतर गोर्ड सब्सके लाएंना सब्सक्ताइब गउम बीलगोल मिक प्रोड़क्ट भी खा सकता है इसमें मीट फीस एग यह सब खा सकता है सिर्फ मीट नहीं खाना है रेड मीट नहीं खाना है यह है इसमार का डाइट चार्ट एक और डिखा हुआ हुआ है इसमें 40-50% कार्बोहाइडिट होना जी फुड में और 15% प्रोटीन होना चीए मतलब और जो रेस्ट बज़ किया वो फैट होना चीए तो अभी हम लोग डाइट के बाद क्या डिसकस किये यह जो डाइट है यह प्राया हरेक आदमी यही खाना खा रहा है जो भी आदमी डाइट चाट अभी बताया गया आपको यह ऐसे भी हरेक आदमी यही खाना खा रहा है इसके बाद इसका मेडिसीन है औरल हाइपोगलैसेमिक मेडिसीन यह मेडिसीन का मुख काम क्या है कि इसका में काम है इंसुलीन की मात्रा ब्लड में बढ़ाना या इंसुलीन का एक्शन हो सके ब्लड में उसके लिए दवाई देना जैसे कि इस तो यह दबाई में यह पाँच ग्रूप आप मेडिसीन है अब देखिए यह जो ड्रक्स है इसका साइध एफेक्ट भी मेंसन किया हुआ है जैसे पहला दबाई हम लोग क्या बोले एकार्बोज का सबसे पहला साइध एफेक्ट है यह इसमें लीवर डेमेज हो सकता है दूसर इसमें लीवर और हाट का डेमेज होने का चांस है इसके वाद सल्फोनाईल यूरिया में क्या-क्या आता है वेडगें होता है चमकी याएगा चमकी बदर मिलगी मिलगी आना लीवर डेमेज, प्लेटलेट काउंट घटना और केंसर होने का चांस है यह सलफनाइलूरिया में, गिलीमिप्राइड में, तो अभी हम लोग क्या देख रहे हैं कि जितना भी डाइबेटीज का दवाई है, उसका सबसे पहला साइन एफेक्ट है किड्नी फेलियर, हाट फेलियर, जी इसमें लोग इलाज करा रहे हैं, बस यही इतनी बात पर अधारित है कि इसमें कुछ दवाई है, जो दवाई दिया जाता है, और उस दवाई का में काम है, बोड़ी में इंसुलीन का मात्रा बढ़ना, लेकि इंसुलीन ही बीमारी का ज़र है, जब इंसुलीन का मात्रा मल्टी ओर्गन फेलियर के तरफ आदमी बढ़ जाता है अभी तक हम लोग डिसकुस क्या कर रहे थे कि डियामेटीज इंसुलीन की कमीश होता है और इंसुलीन और इंसुलीन से रिलेटेड मेडिसीन से यह कंट्रोल हो सकता है क्योंकि फिछले 100 साल से डियामेटीज का कोई कं इंसुलीन ले कुछ भी करें डियामेटीज कंट्रोल किसी कभी में होता है तो अखिर में डियामेटीज पर रिसर्च लेटेस्ट रिसर्च क्या है जिसके बारे में लोग अभी यह वी दावा करते हैं कि डियामेटीज जर्शी भी खतम हो सकता है कुछ लोग दावा करते है कि diabetes में का complication भी ठीक हो सकता है लेकिन 90% लोग जो जानते हैं कि diabetes कभी ठीक नहीं होगा चाहे कुछ भी कर लें और ये लाइलाज बीमारी है तो हम अगले session में discuss करेंगे कि diabetes का जो हम लोग latest research क्या कहता है इसके बारे में धन्यवाद